जब एक सिद्ध अगोरी ने सिद्धु मूसे वाला की इस गटना के बारे में पहले से ही कर दी थी भविश्यवानी जी हाँ दोस्तों सिद्धु मूसे वाला को इस गटना के बारे में पहले से ही पता था उस अगहुरी ने सिद्धु मूसे वाला को कई ऐसी बाते बताई थी जो सिद्धु के साथ भविश्य में होने वाली थी तो दोस्तो उस अगहुरी ने सिद्धु मूसे वाला से क्या भविश्यवानी की थी जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें और हमारे चैनल रियल इंडिया को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों कुछ हपते पहले सिद्धु मूसे वाला की बेरहमी से हत्या कर दी गई थी लेकिन सिद्धु मूसे वाला को ये बात पहले से ही पता थी कि साल 2022 में उनके साथ कुछ ऐसा होने वाला है क्योंकि एक सिद्ध अगोहरी ने सिद्धु मूसे वाला की बारे में भविश्यवानी की थी करीब दो साल पहले कुम्ब के समय सिद्धु मूसे वाला हरिद्वार गए हुए थे हरिद्वार में सिद्धू मूसेवाला का एक इविंट था उस इविंट को करने के बाद सिद्धू ने सोचा कि हरिद्वार आये हैं तो गंगा असनान करके चलते हैं क्योंकि कुम का समय चल रहा था और कुम के समय हरिद्वार में सनान करना बहुत ही शुब माना जाता है। सिद्धु गंगा सनान के बाद निकले ही थे कि उनको वहाँ पर एक अगोरी दिखाई दिये जिनकी बड़ी बड़ी जटायें थी तन पर कोई वस्त्र नहीं था और पूरे शरीत पर भस्न लपेटे हुए था। सिद्धु मुसे वाला उनको देखकर वही रुख जाते हैं और उनसे पूछते हैं कि वो कहां से आये हैं। अगोरी ने बताया कि उनका कोई स्थान नहीं है वो समसान में रहते हैं। सिद्धु मुसे वाला समझ चुके थे कि वो कोई सिद्ध अगोरी है। तो सिद्दू ने उनसे अपने बारे में पूछा कि आगे का जीवन मेरा कैसा होगा और आगे मैं क्या करूंगा उसके बाद उन अगोरी ने सिद्दू के बारे में बताया कि तुम एक सफल इंसान हो अच्छे कर्म करते हो लेकिन तुमारे कुछ दुश्मन भी बन गये हैं सिद्दू मुसे वला ये सुनकर हैरान रह गये कि उनको इतना कुछ मेरे बारे में कैसे पता है उसके बाद सिद्धू अपने बारे में और कुछ जाना चाते थे तो उन अगोरी ने बताया कि 2022 में तुम्हारे साथ एक बहुत बड़ी घटना होगी और अगर इस घटना से बच गए तो तुम्हारी उम्र बहुत लंबी होगी और आगे तुम बहुती सफल इनसान बनोगे और गरीबों की मदद करोगे अगोरी बाबर ने बताया कि साल 2022 में तुम्हें बहुत समल कर रहना पड़ेगा अगोरी की ये भविश्यवानी सुनने के बाद सिद्धू मुसे वाला वहां से चले गए ये सोचकर कि अभी उसमें टाइम है तो जो होगा आगे देख लेंगे पर दोस्तों उन सिद्ध अगोरी की भविश्यवानी सच हुई और सिद्धू की बेरहमी से हत्या कर दी गई अगर सिद्धू मुसे वाला ने उनकी बातों पर ध्यान दिया होता तो शायद आज बात कुछ और ही होती दोस्तों इस घटना के बारे में आपका क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी ये अमेजिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें हर हर महादेव